हेलो फ्रेंड्स, वेलकम है आपका हमारे YouTube channel knowledge with AALOK SINGH RAJPOOT में। आज मैं आपको मेरा सैटरडे कमेंट बॉक्स 2 है, यानी मैं इससे पहले भी आपको बता चुका हूं मैं कि मैं हर सैटरडे को एक न्यू वीडियो अपलोड करूंगा जिसमें आपके SWALS और ANSWERS होंगे, वो क्वेश्चंस और आंसर होंगे जिनके मोस्टली मुझे लगेगा कि वो सबके, अ, लिए प्रॉफिटेबल है, ऐसे क्वेश्चंस होंगे। इसलिए आप मुझे COMMENTS में, क्योंकि बहुत सारे COMMENTS ऐसे होते हैं जिनका आंसर मैं नहीं दे पाता हूँ या पढ़ नहीं पाता हूँ, तो उनके क्वेश्चंस और आंसर होंगे। इनमें आप ही लोगों के जितने भी मेरे व्यूअर्स हैं, मेरी पूरी फैमिली है जो आपकी, उन्हीं में से आपके सब, उन्हीं में से आपके जो COMMENTS हैं वो COMMENTS मैं आपके लेके आया हूँ। इसलिए हमारे साथ इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए और आपके ही DOUBTS हैं जो आपको हमेशा परेशान करते हैं, जैसे आगे DOUBTS आने वाले हैं, इनमें से आप ही लोगों के DOUBTS आने वाले हैं। और अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लें। और यहाँ पर चैनल सब्सक्राइब करना होता है, चैनल सब्सक्राइब सिर्फ उन्हीं को करना होता है जो हमारे नए मेहमान होते हैं, जो पुराने मेहमान हैं, यानी जो पुराने गेस्ट हैं हमारे, जो सब्सक्राइब कर चुके होते हैं, उनको किसी भी टाइप का कुछ भी नहीं करना होता है। और उसके साइड में एक बेल आइकन होता है, उस बेल आइकन पे भी जरूर प्रेस कर लीजिए। चलिए आपको बताते हैं हम पहला कमेंट किसका। पहला ट्विंकल वर्मा जी का COMMENTS है। क्या है, क्या पूछ रहे हैं, पूछ रही हैं सर हाई स्कूल में मदर के नेम ने थोड़ी चेंजिंग हो जा हो गई है तो इंटर की मार्कशीट से मैच नहीं खा रही है, तो डेट ऑफ बर्थ में 3 अक्टूबर की जगह 30 अक्टूबर हो गया है, प्रॉब्लम क्रिएट हो गया क्या? तो मैं बता दूं सबसे पहले कि अगर आपके हाई स्कूल और, अ, हाई सेकेंडरी या ट्वेल्थ की मार्कशीट में अगर आपके मदर के नेम में अगर कोई इशू है तो उससे कोई इशू नहीं है। आप अगर एक एफिडेविट बनवा लीजिए और एफिडेविट में आप आपका रियल नेम और आपका जो टाइम जिसमें चेंज हुआ वो बनवा लीजिए, उसके बाद कोई इशू नहीं। लेकिन इशू आता है आपकी डेट ऑफ बर्थ में। आप बोल रहे हैं कि 3 अक्टूबर की जगह, अ, 30 अक्टूबर हो गया है जो, इसमें आपको इशू आएगा क्योंकि डेट ऑफ बर्थ और नेम कुछ ऐसे चीज, कुछ ऐसी चीज़ होती हैं जो यूनिक होती हैं, जो जिनको चेंज नहीं किया जा सकता। माँ और, अ, बाप, माँ और पापा के नाम में चेंज हो सकता है ये सारी चीज़ें, लेकिन डेट ऑफ बर्थ में आपको चेंज नहीं मिलेगा। इसलिए आप जितनी भी जल्दी हो सके आप अपने कंसर्न डिपार्टमेंट से कॉन्टेक्ट करिए और वहाँ से ये इशू सॉल्व हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट कमेंट लेते हैं। सचिन जैन, सचिन जैन जी का कमेंट है ये, देखते हैं क्या कमेंट है। बोल रहे हैं सर मैं एमपी से हूँ, मेरा एमटीएस में आर्कोलॉजिकल कर्नाटका में हुआ है। मैंने एमपी में असिस्टेंट रेवेन्यू इंस्पेक्टर का एग्जाम दिया है जिसमें मेरे 80% चांसेस हैं और 1900 ग्रेड पे है, पर सैलरी एमटीएस से कम है, तो प्लीज़ सजेस्ट कीजिए कौन सी जॉब अच्छी रहेगी। सबसे पहले मैं सचिन आपको बता देता हूँ, अगर आप एमपी में रेवेन्यू इंस्पेक्टर के पोस्ट पर हैं और अगर आप, आप होम स्टेट में हैं तो आप बिल्कुल ले लीजिए वहाँ पे, क्योंकि हो सकता है क्योंकि एमटीएस में क्या है आपका थोड़ा सा प्रमोशन अभी, अभी, अभी के कुछ दिनों में थोड़ा सा स्लो हो गया है। ऐसा नहीं बहुत ही स्लो हो गया। मैं लास्ट वीडियो में बहुत सारे लोग बोल रहे हैं या आप, आपने सन पहले कुछ और बताया था, आप कुछ बता, मेरे कहने का मतलब है थोड़ा सा स्लो हो गया। पहले 3 साल की जगह 4 साल, 5 साल, 6 साल भी अब लगने लगे हैं, क्योंकि अब एलडीसी की पोस्ट कम कर दी गई है। इसलिए आपका मन जो करे, आपकी जो इच्छा करे, अगर आप एमपी के हैं तो बिल्कुल आप असिस्टेंट रेवेन्यू इंस्पेक्टर का ही पोस्ट लीजिए, क्योंकि कर्नाटका एमटीएस रहते आप सर्वाइव करना बहुत मुश्किल होगा। नॉर्थ वालों का साउथ में और साउथ वालों का नॉर्थ में बहुत ही मुश्किल होता है सर्वाइव करना, इसलिए अकॉर्डिंग टू मी आप असिस्टेंट रेवेन्यू इंस्पेक्टर को ही लीजिए। नेक्स्ट बढ़ते हैं नेक्स्ट कमेंट पे। जसवीर सिंह का कमेंट है, बोल रहे हैं sir I am selected as M T S in M T S in ministry of labour and employment, sir I submitted my acceptance letter on six August, now when will I get my joining letter. देखिए मैं बता, बता चुका हूँ, आप जित-, जिस भी मिनिस्ट्री या डिपार्टमेंट में आप सिलेक्ट हुए हैं, सबसे, सबसे मैं बता दूँ, आपने अगर एक्सेप्टेंस जमा कर दिया है तो आपका JOINING LETTER जो है ये सिर्फ और सिर्फ आपका कंसर्न डिपार्टमेंट ही बता सकता है, कोई भी यूट्यूबर, कोई भी फेसबुक, कोई भी नहीं बता सकता ये चीज़ें। सिर्फ आपको सारी चीज़ें जो है आपको कंसर्न डिपार्टमेंट के थ्रू ही मिलेंगी। इसलिए मैं सजेस्ट करूंगा आप सबसे पहले अपने डिपार्टमेंट से कनेक्ट में रहिए और वहाँ से आपको सारी जेन्युइन इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी। चलिए बढ़ते हैं आपको नेक्स्ट कमेंट में। अ, रवि रघुवंशी बोल रहे हैं एमटीएस जॉब करते हुए अदर्स एग्जाम्स की तैयारी करने के लिए कैसी जॉब है ये? तो मैं बता दूं, कोई भी जॉब हो, आपके सीनियर पे, अ, आपके जो सीनियर होंगे, आपका जो भी सीनियर होगा उस ऑफिस में, उस पर डिपेंड, उस पर डिपेंड रहता है कि आपको वो पढ़ने देता ही नहीं। वैसे मैं बता दूं, मेरे ऑफिस में भी एमटीएस लोग हैं, सारे पढ़ते हैं, सब अच्छे से रहता है क्योंकि वहाँ माहौल अच्छा होता है। वैसे एमटीएस में पढ़ने के लिए बहुत, अ, ईजी है क्योंकि, अ, वहाँ पे आपका काम है जो दो से तीन घंटे का होता है, सारी फाइल्स और जो भी मेल्स होते हैं वो इधर उधर देने होते हैं, बाकी आपको कोई ऐसा काम नहीं है, इसलिए आप आगे इसमें पढ़ सकते हैं। अब बात करते हैं, मोंटी मंजीत जी बोल रहे हैं सर हमारी ज्वाइनिंग हुए बीस दिन हो गए हैं, आपने जो बताया है सब रियल है, thanks sir जी। तो मैं तो पहले भी बता चुका हूँ कि मैंने जो भी रियल चीज़ें बताई हैं, चाहे वो किसी भी चीज़ से रिलेटेड हो, चाहे वो जॉब वर्क से रिलेटेड हो, चाहे सैलरी से रिलेटेड हो, क्योंकि मैं एज अ एम्प्लॉई में काम कर रहा हूँ तो मुझे पता है कैसे वहाँ पे काम करना होता है, कैसे वर्क प्रोफाइल होती है। आपको बहुत सारे यूट्यूबर आपको कुछ भी बताएं, क्योंकि जिस बंदे ने कभी ज्वाइनिंग ही नहीं की है या जो बंदा काम ही नहीं करता है, सिर्फ र्यूमर्स पे अपनी वीडियोस अपलोड करता है, उस पर बहुत मुश्किल है बिलीव करना। लेकिन मैं काम कर रहा हूँ, मुझे एक्सपीरियंस है, तो मैं उसी अकॉर्डिंग आपको बताता हूँ सारी चीज़ें, कोशिश करता हूँ उसी अकॉर्डिंग आपकी, आपके पास भले मैं वीडियो अपलोड क-, कम करूं, लेकिन जो मेरे वीडियोस हों बिल्कुल ऑथेंटिक हों, क्योंकि ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस, ऑन एक्सपीरियंस है और ये सारे यूट्यूबर्स के पास नहीं है, क्योंकि कुछ यूट्यूबर्स और कुछ फेसबुक पे तो आपको ऐसे भी मिलेंगे जो सिलेक्ट ही नहीं हुए, उनको क्या पता ये सारी चीज़ें कैसी होती हैं। इसलिए मोंटी मंजीत जी, आपका सबसे पहले आपका शुक्रिया, क्योंकि आपने हम पे बिलीव किया और आप हमारे कंटिन्यू सब्सक्राइबर्स हैं, कंटिन्यू व्यूअर्स हैं आपके हमारे लिए। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं। क्रिएटिव प्रशांत जी बोल रहे हैं सर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में twelfth and tenth admit card ले जाना जरूरी है क्या, प्लीज़ रिप्लाई। तो मैं बता दूं आपका जो भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा वहाँ पे आपका एडमिट कार्ड ले जाना नहीं होता है। अगर आप एमटीएस है तो आपका मेन टेंथ का टेंथ का और टेंथ का मार्कशीट और सर्टिफिकेट और आपका कास्ट सर्टिफिकेट मेन होता है। और अगर आप सी एच एस एल में हैं तो आपको मैं बता दूँ आपका ट्वेल्थ का मार्कशीट और सर्टिफिकेट और आपका कास्ट सर्टिफिकेट वैलिड होता है, आपका ज़रूरी होता है। और आप सी जी एल में हैं तो आपका डिग्री और मार्कशीट और आपके कास्ट सर्टिफिकेट ही सबसे ज़्यादा ज़रूरी मैंडेटरी होती हैं। चलिए आपको नेक्स्ट लेके चलते हैं। आयुषी अग्रवाल जी पूछे, सर मेरा सी आर रीजन का नॉमिनेशन स्टेटस अंडर प्रोसेस है, no response from SSC yet, कैसे क्लियर करें, प्लीज़ हेल्प। तो मैं बता दूँ आपको, सबसे पहले आप जैसे भी हो सके आप, जैसे आपको आप बता रहे हैं सी आर रीजन का नॉमिनेशन आप हैं तो आप सी आर रीजन को बता दूं हेडक्वार्टर जो है वो इलाहाबाद में है। अब ये समझिए कि एसएससी इस चीज़ में कुछ भी आपको नहीं करेगा, क्योंकि आपको जो भी आपको डिपार्टमेंट अलॉट हुआ है अब वही डिपार्टमेंट आपको कंसर्न करेगा। आपको एसएससी से मतलब नहीं है, एसएससी सिर्फ एग्जाम कराने वाली एक एजेंसी है और कुछ नहीं। एसएससी डिपार्टमेंट अलॉट नहीं करते, डिपार्टमेंट अलॉट करने के बाद में आपको उसी डिपार्टमेंट से कॉन्टेक्ट करना पड़ेगा। इसलिए हो सके आप उस डिपार्टमेंट में चले जाइए और वहाँ से आप बिल्कुल रियल आपको जेन्युइन इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। इसलिए आप सबसे पहले वही कॉन्टैक्ट करिए। चलिए नेक्स्ट लेके चलते हैं। सिद्धार्थ बडोले बोल रहे हैं, सर व्यापम पटवारी और एमटीएस में कौन सी बेटर है? तो मैं बता दूं, अगर आपको एमटीएस आपको होम स्टेट में मिली है तो आप बिल्कुल एमटीएस ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि मुझे पता है एमटीएस, क्योंकि मुझे पता है व्यापम पटवारी सिर्फ इक्कीस हज़ार सैलरी है, इक्कीस हज़ार ही सैलरी है और प्रमोशन बहुत स्लो है पटवारी में, इसलिए आप एमटीएस से भी ज़्यादा स्लो है। एमटीएस तो फिर भी क्या है कि पाँच साल, पाँच साल छः साल में आप एलडीसी या आगे आपको गवर्नमेंट एग्जाम देने को मिलेंगे, लेकिन आप एक बार व्यापम में फंस गए पटवारी में तो आपको सिर्फ वहीं की इन्फॉर्मेशन रहेगी, आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे। इसलिए मैं बताऊँ, अगर आप सिर्फ, लेकिन आप इस बात को याद रखना कि आपका एमटीएस जो होम स्टेट ही मिला, अदर होम स्टेट मीन्स आपको नॉर्थ मिला, आप अगर नॉर्थ के हैं तो, अगर आप साउथ के हैं तो साउथ ही मिला हो। अगर आपका जोन चेंज होता है तब आप पटवारी ही कर लीजिए। वैसे मुझे लगता है आप एमपी के ही होंगे, क्योंकि आपने अगर पटवारी का एग्जाम दिया तो आप पटवारी ही, पटवारी मत कीजिए, एमटीएस में अब ज्वाइन कीजिए। आगे संजू राठौड़ जी बोल रहे हैं, सर ट्रांसफ़र हो सकता है क्या गुजरात में? बिल्कुल हो सकता है आपका। पहले तो दो साल में, तीन साल में आपको कोई भी ट्रांसफ़र नहीं होगा, लेकिन इसके बाद आप म्यूचुअल ले सकते हैं और अगर आपकी लिंक अच्छे हैं तो आप ट्रांसफ़र करा सकते हैं, कोई इशू नहीं है ट्रांसफ़र होने में। नेक्स्ट नवनीत कुमार जी बोले, सर मेरा ग्रेजुएशन का एग्जाम होने वाला है और ज्वाइनिंग भी शायद एग्जाम के टाइम ही आएगी एमटीएस से, तो क्या प्रॉब्लम हो सकता है अगर एग्जाम की वजह से लेट हो जाए? कोई इशू नहीं है, आप सबसे पहले डिपार्टमेंट से कांटेक्ट करिए, वहाँ आप एक इंटीमेशन दीजिए कि सर मैं, मैं बाद में ज्वाइन करूँगा, मैं एक्सटेंशन ले रहा हूँ, वहाँ ईजिली एक्सटेंशन मिल जाएगा, इसमें कोई इशू नहीं है। चलिए नेक्स्ट कमेंट पर लेकर चलते हैं। अभिषेक राठी जी पूछ रहे हैं, सर डिपार्टमेंट में जाके जो स्पोर्ट्समैन हैं उनके लिए क्या प्रमोशन फैसिलिटी है, प्लीज़ बताइए। देखो स्पोर्ट्समैन की जो फैसिलिटीज़ हैं, बहुत सारी फैसिलिटीज़ होती है, जैसे आपका ऑफिस फाइव थर्टी तक है तो आपको तीन या चार बजे आपको लीव, आपको ऑफिस से निकल जा, मतलब छोड़ दिया जाता है कि आप, आप, आप जो भी स्पोर्ट्स खेलते हैं वो खेलिए जाके, और भी कई सारे आपको ट्रैवलिंग अलाउंसेस मिलती है, लेकिन ये करेक्टली इन्फॉर्मेशन है, आपको सिर्फ कंसर्न डिपार्टमेंट ही दे सकता है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। यही सारे COMMENTS थे और मैंने बहुत सारे लोगों के COMMENTS सॉल्व कर दिए, बहुत सारे जो मोस्टली लोग पूछते हैं वही सारे इसमें मेरे COMMENTS, COMMENTS के आंसर दिए हैं। और होप करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे इस वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए और शेयर करिए और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. और मैं बता दूं ये फ्राइडे को मैं अपलोड करता हूं, भले ही सैटरडे COMMENTS बॉक्स हो, क्योंकि सैटरडे को मैं अपलोड कर नहीं पाता हूं, फ्राइडे मुझे टाइम होता है, इसलिए फ्राइडे को ही अपलोड करता हूं रात में, इवनिंग में। तो कोशिश करता हूँ ये सैटरडे कमेंट बॉक्स से लिख रहा हूँ, इसका मतलब ये नहीं है कि सैटरडे को अपलोड होगा ये, लेकिन होगा सैटरडे COMMENTS बॉक्स ही। चलिए मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.